नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग उत्तरप्रदेश विधानपरिषद सचिवालय RO/ARO का कल जो पेपर हुआ है, यानी कि 22 नवंबर 2020 को इसका पेपर हुआ है। इस वीडियो में हम लोग पेपर रिव्यू और आंसर की को देखेंगे। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो चलिए जो है शुरू करते हैं। और दोस्तों जो है यदि आप यूपी के किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी प्लेटफॉर्म से जुड़ के जो है तैयारी कर सकते हैं। यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं अनअकैडमी पर तो आपको जो है क्या-क्या प्रोवाइड किए जाएंगे आप देख सकते हैं। यहाँ डेली लाइव क्लासेस हैं, उसके बाद लाइव टेस्ट और क्यूजेज हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज जो है अवेलेबल हैं, अनलिमिटेड एक्सेस हैं और जो है आपको सभी जो है यहाँ क्लास के बाद नोट्स जो है अवेलेबल हैं। और कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं आप देख सकते हैं यूपीपीएससी के रिगार्डिंग यहाँ यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो UPPCS new foundation batch start every Wednesday by top UPPCS educators के द्वारा। तो यहाँ जो है आप प्रत्येक बुधवार को यूपीपीसीएस का न्यू फाउंडेशन बैच स्टार्ट होता है, जिसमें आपको यूपीपीसीएस के टॉप एजुकेटर्स द्वारा पढ़ाया जाएगा। यूपीएसआई बैच है, बीईओ है, RO/ARO है, लेखपाल है, यूपी जेल वार्डर, टीजीटी पीजीटी। तो इनमें से किसी भी जो है यदि आप एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप जुड़ के जो है तैयारी कर सकते हैं। और यहाँ देख सकते हैं आप यूपीपीएससी 2021 का फाउंडेशन कोर्स ये आपका 11 अक्टूबर से जो है स्टार्ट है। तो जो लोग भी जो है ज्वाइन करना चाहते हैं आप ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जो है आप देख लीजिएगा। उसके बाद जो है यूपीपीसीएस का फाउंडेशन बैच 2021 ये आप देख सकते हैं। फीस कितना रखा गया तो पचहत्तर सौ साठ रुपये इसका फीस है। यदि आप जो है सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो यहाँ देख सकते हैं बैच के बेनिफिट क्या है, वीकेंड क्लासेस हैं, लाइव डाउट सेशन है, रेगुलर टेस्ट सीरीज जो है अवेलेबल है। उसके बाद आपका रिवीजन बैच है यूपी पुलिस और जेल वार्डर का, ये आपका सेकेंड ऑफ नवंबर से जो है स्टार्ट हो गया है। तो जो लोग जो है ज्वाइन करना चाहते हैं आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद यूपीएसआई का फाउंडेशन बैच है, ये आपका स्टार्ट हो गया है 9 नवंबर से। तो जो लोग यूपीएसआई की तैयारी करना चाहते हैं जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इसमें जो है आपको यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी के टॉप एजुकेटर्स द्वारा जो है आप देख सकते हैं यहाँ आपको पढ़ाया जाएगा। ये सभी जो है एजुकेटर्स हैं। उसके बाद यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं 1 मंथ का तो आपको चौदह सौ रुपये पड़ेगा। 3 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको पैंतीस सौ रुपये देने पड़ेंगे। 6 मंथ का सब्सक्रिप्शन छप्पन सौ रुपये और यदि आप एक साल का यानी कि 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो जो है सात हज़ार रुपये पड़ेगा आपका। और यदि आप 2 साल यानी कि 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको चौरासी सौ रुपये देने पड़ेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं आप लिखा हुआ है हैव ए रेफरल कोड, यानी कि आपके पास कोई रेफरल कोड है तो यदि आप जो है Examlearner referral code use करते हैं E X A M L E A R N E R तो आपको जो है 10% का डिस्काउंट जो है मिल जाएगा। तो कोड जो है यदि आप सब्सक्रिप्शन लीजिएगा तो ये रेफरल कोड Examlearner जरूरी यूज़ कीजिएगा, यूज कीजिएगा, आपको जो है 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। बाकी जो है आप ज्वाइन करने के लिए आपको सबसे पहले जो है गूगल प्ले स्टोर से आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा। वहाँ से उसके बाद जो है आपको लॉगिन करके सब्सक्रिप्शन लेना है। तो जो लोग भी जो है तैयारी करना चाहते हैं आप जुड़ के जो है तैयारी कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो सबसे पहला जो है पार्ट वन से पूछा गया है samany adhyan. samany adhyan के कुल 50 प्रश्न जो है इसमें पूछे गए थे, जिसमें रीजनिंग के प्रश्न भी शामिल थे और करेंट अफेयर्स के प्रश्न भी शामिल थे। तो पहला प्रश्न जो पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी फसल उत्तर भारत में रबी फसल का उदाहरण नहीं है, यानी कि रबी फसल के अंतर्गत कौन सा नहीं आता है उत्तर भारत में, तो वह है मूंगफली। मूंगफली जो है ये खरीफ फसल के अंतर्गत आता है। बाकी गेहूं, सूर्यमुखी और सरसों ये सभी रबी फसल के अंतर्गत आते हैं, तो डी ऑप्शन सही है यहाँ। दूसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किसमें विश्व व्यापार संगठन यानी कि W T O world trade organisation का मुख्यालय स्थित है? तो यह स्विट्जरलैंड के जो है जिनेवा में स्थित है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग की वर्ष यानी कि स्थापना पूछा गया है, कौन से वर्ष स्थापना हुआ था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा यहाँ, ग्यारह मई 2000 को, ग्यारह मई 2000 को हुआ था। डी ऑप्शन सही है। अगला जो प्रश्न है आपका, भारत का राष्ट्रीय गीत को कब स्वीकार किया गया था? तो यह स्वीकार किया गया था 24 जनवरी 1950 को। सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है आपका, किस वर्ष प्लूटो को बौना ग्रह यानी कि ड्वार्फ प्लेनेट घोषित किया गया था? तो यह सन 2006 में प्लूटो को बौना ग्रह जो है घोषित किया गया था, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला जो प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में कौन सा उत्सव आयोजित किया जाता है? तो ये जो है कजरी महोत्सव है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। और यदि कजली, हम इसके पहले भी जो है बताएं यूपी के वीडियो में, कजली महोत्सव यदि पूछा जाए तो वह हो जाएगा आपका महोबा। ध्यान रखिएगा, कजली महोत्सव पूछा जाएगा तो वह हो जाएगा महोबा, और कजरी महोत्सव यह मिर्जापुर का है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नाग मिसाइल का हेलीकॉप्टर रूप है? तो वह है हेलिना, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, 2020 में टाइम टू केयर रिपोर्ट निम्न में से किस संगठन द्वारा जारी की गई है? तो यह एनजीओ ऑक्सफैम इंटरनेशनल के द्वारा जारी किया गया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा आठवें का। अगला प्रश्न है आपका, सातवां विश्व शहर शिखर सम्मेलन डब्ल्यू सी एस जो कि 5 से 9 जुलाई 2020 में कहाँ आयोजित किया गया था? तो यह सिंगापुर में आयोजित किया गया था। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि किसी कूट भाषा में स्पोर्ट को T P P R U लिखा जाए तो मैच को इस कूट भाषा में क्या लिखा जाएगा?
तो ये जो है रीजनिंग का प्रश्न है, आप देख सकते हैं यस के बाद क्या लिखा गया है, टी, यानी कि प्लस वन किया गया है। फिर जो है पी को सेम लिख दिया गया है। फिर जो है आप देख सकते हैं ओ को लिखा गया है, ओ के बाद क्या आता है पी, फिर प्लस वन किया गया है। फिर जो है आर को सेम लिखा गया है, फिर टी के बाद एक ऐड किया गया है, यू हो गया है। तो यहाँ भी आपको उसी तरह करना है। एम के बाद क्या आता है तो एन आ जाएगा, ए को आपको सेम फॉर्मेट में लिख देना है, ए हो जाएगा। फिर टी के बाद यू आता है, फिर सी को आपको वैसे लिख देना है, एच के बाद आई आ जाएगा, एन ए you see आई। तो आपका ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ दसवें का। अगला जो प्रश्न आपका, एक निश्चित कूट भाषा में स्विमर्स को W S M I E M S R लिखा जाता है, तो उसी कूट भाषा में स्नेक्स को कैसे लिखा जाता है? तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं कि एस डब्ल्यू, फिर जो है क्या किया गया है, सबसे पहले दूसरे को पहले स्थान पर कर दिया गया, पहले को दूसरे स्थान पर कर दिया गया। इसी तरह क्रम जो है आगे आपका बढ़ता गया है। तो आपको सेम जो है सेकेंड वाले को भी उसी तरह कर देना है। तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं सबसे पहले क्या लिखेंगे, तो एस एन है तो एन एस लिखेंगे, फिर जो है ए के है तो के ए लिखेंगे, फिर जो है ई एस है तो एस ई लिखेंगे। तो एन एस के ए एस ई जिस ऑप्शन में होगा वह सही हो जाएगा। तो आपका ए ऑप्शन जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अब सही जल प्रतिबिंब को चुनिए। तो आपका चित्र दिया गया, आपको जल प्रतिबिंब बताना है कौन सा सही होगा। तो इसका जो है ए ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है आपका, चंदेरी का युद्ध किनके मध्य हुआ था? तो चंदेरी का युद्ध ये बाबर और मेदिनी राय के मध्य हुआ था, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। और अगला क्वेश्चन है आपका, 1861 में किसके नायकत्व में प्रगतिशील विचारों का समाचार पत्र इंडियन मिरर प्रारंभ हुआ था? तो यह शिशिर कुमार घोष, डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला जो प्रश्न है, अप्रैल 1930 में चटगांव हथियार खाने यानी कि चटगांव आर्मरी रेड की लूट की योजना किसने बनाई थी? तो यह सूर्य सेन के द्वारा बनाया गया था, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, मास्टर दा सूर्य सेन इनका नाम है। अगला जो क्वेश्चन है आपका, अगर चुनाव में कोई उम्मीदवार मांग करता है तो निम्न में से कौन चुनाव में मतदान करने वाले मतों की पुनर्गणना का आदेश दे सकता है? तो वह भारत का वह चुनाव आयोग, निर्वाचन आयोग। अगला क्वेश्चन आपका, केंद्र राज्य संबंधों की समीक्षा हेतु तो किस आयोग की नियुक्ति की गई थी? तो वह सरकारिया आयोग है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न क्वेश्चन है, लक्षद्वीप व मिनिकाय द्वीपों को कौन सी चैनल अलग करती है? तो वह है 9 डिग्री चैनल, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। 9 डिग्री चैनल यह लक्षद्वीप व मिनिकाय द्वीपों को जो है अलग करता है। अगला क्वेश्चन है, विक्टोरिया झील किस महाद्वीप में स्थित है? तो यह अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी बिजनौर होकर के बहती है? तो वह है गंगा नदी, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित स्मारकों में से कौन सा राजस्थान में स्थित है? तो राजस्थान में नाहरगढ़ स्थित है, आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है आपका, कालाकोट थर्मल पावर स्टेशन कहाँ स्थित है? तो यह जम्मू कश्मीर में स्थित है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट आपका मुकुर्थी शिखर किस राज्य में स्थित है? तो यह केरल में स्थित है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। मुकुर्थी शिखर यानी कि मुकुर्थी पीक ये केरल राज्य में स्थित है। अगला जो प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक पांच कार्बन वाली शर्करा का उदाहरण है? तो यह है राइबोज या फिर जो है डीऑक्सी राइबोज, डी ऑप्शन यहाँ जो है सही हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न है, किसी वन की ऊर्जा का पिरामिड होता है तो वह हमेशा अपराइट होगा यानी कि सीधा होगा, बी ऑप्शन सही होगा यहाँ। नेक्स्ट है आपका, गंधक का परमाणु भार कितना होगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, बत्तीस। गंधक का परमाणु भार जो है लगभग बत्तीस होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सा ऊर्ध्वपाती प्रकृति का नहीं है? तो वह है आपका कैल्शियम कार्बोनेट, यह ऊर्ध्वपाती प्रकृति का नहीं है, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी आयोडीन, कपूर और नेप्थलीन ये सभी जो है ऊर्ध्वपाती प्रकृति के हैं, यानी कि सब्सटेंस सब सबलाइम नेचर के हैं ये सभी, तो बी ऑप्शन जो है सही होगा, कैल्शियम कार्बोनेट यह सबलाइम नेचर का नहीं है। नेक्स्ट आपका डेविसन व जर्मर प्रयोग प्रायोगिक पुष्टि प्रदान करता है कौन सा? तो वह है डी ब्रोगली संकल्पना को, बी ऑप्शन सही हो जाएगा अट्ठाईस का। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश को दोहरी प्रकृति का क्यों कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ये ऑप्शन, यह तरंग व कणों के गुण प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट आपका, दी गई किस उत्तर आकृति में प्रश्न आकृति निहित है? तो यहाँ जो है आपको बताना है कौन सी आकृति निहित निहित है, तो आप देख सकते हैं इसमें सी ऑप्शन सही हो जाएगा इस तरह। अगला जो क्वेश्चन है आपका, अन्य से भिन्न विकल्प को चुनिए। तो यहाँ आपको बताना है भिन्न कौन सा होगा। तो भिन्न यहाँ जो है आपका आप देख सकते हैं, बाकी सभी उड़ सकते हैं, बत्तख जो है नहीं उड़ सकता है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित अक्षर श्रेणी में अगला पद क्या आना चाहिए? तो यहाँ आप देख सकते हैं ई है, जी, ई आई है, फिर के, फिर एम। तो यहाँ देख सकते हैं आप ई के बाद जी आया है, यानी कि E F G plus two किया गया है। जी के बाद आई है प्लस टू एच आई, फिर जो है प्लस टू आई के बाद जे के, फिर एल एम, फिर एन ओ, यानी कि आपका अगला क्या आएगा तो ओ हो जाएगा। फिर जो है नीचे देखते हैं वी के बाद एस है, एस पी एम जे। तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ घटते हुए क्रम में है, जे के बाद यम है, जे के एल एम यानी कि प्लस तीन, फिर जो है यम के बाद P N O P plus तीन, फिर पी के बाद S P Q R S plus तीन, फिर जो एस के बाद V T U V plus तीन। तो यहाँ भी आपको क्या कर देना है, प्लस थ्री कर देना है, यानी कि आपका होगा जी एच आई जे यानी कि जी हो जाएगा, ओ ओ जी होगा, यानी कि डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। यहाँ जी के बाद प्लस तीन करेंगे तो आपका जे होगा एच आई जे, तो ओ जी यानी कि डी ऑप्शन सही होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, बजट तैयार करने की जिम्मेदारी किसको है? तो यह है आर्थिक मामलों के विभाग की, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट है, 2020 में फिजियोलॉजी यानी कि मेडिसिन के लिए नोबेल प्राइज किसकी खोज के लिए दिए गए हैं? तो यह हेपेटाइटिस सी वायरस के लिए दिया गया है, डी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, फोटो पत्रकारिता श्रेणी में रामनाथ गोयनका पुरस्कार 2020 किसे प्रदान किया गया है? ये पूछा गया फोटो पत्रकारिता पत्रकारिता श्रेणी में, तो यह दिया गया है सी सुरेश कुमार को, बी ऑप्शन सही होगा यहाँ। अगला प्रश्न है आपका, ड्रोन पारिस्थितिकी तंत्र स्थापित करने वाला निम्नलिखित में से कौन सा पहला राज्य है? तो वह है आंध्र प्रदेश। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश फीफा विश्व कप 2022 की मेजबानी करेगा? तो 2022 फीफा की मेजबानी जो करेगा कतर करेगा, सी ऑप्शन सही होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य में सुरक्षा कवच योजना लागू की गई है, तो यह महिला सुरक्षा के लिए लागू किया गया है, डी विकल्प सही हो जाएगा अड़तीस का। अगला क्वेश्चन है, फरवरी 2020 में लखनऊ में कौन से क्रम का डिफेंस एक्सपो का आयोजन किया गया है? तो वह ग्यारहवां डिफेंस एक्सपो, सी ऑप्शन सही होगा यहाँ उनतालीस का। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेशन नकेल से संबंधित है? तो यह उत्तर प्रदेश की गाजियाबाद पुलिस द्वारा जो है ऑपरेशन नकेल शुरू किया गया था, ऑटो रिक्शा से संबंधित है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? तो वह है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डी विकल्प सही है। नेक्स्ट आपका, कौन सा टाइगर रिजर्व झारखंड राज्य में स्थित है? तो पलामू टाइगर रिजर्व झारखंड में स्थित है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इंद्रावती जो है ये, ये भी पूछा जाता है, इंद्रावती टाइगर रिजर्व ये आपका छत्तीसगढ़ में है, छत्तीसगढ़ में है। मानस पता होगा आपको, हाँ असम में है। नेक्स्ट आपका कौन सा लेगून झील का एक उदाहरण है? तो चिल्का झू चिल्का झील जो है ये लेगून झील का उदाहरण है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा 43 का। नेक्स्ट आपका पेरू की राजधानी कौन सी है? तो पेरू की राजधानी है लीमा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है लानक ला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह सिक्किम में है। अगला प्रश्न है आपका, ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत महा किस महाद्वीप में स्थित है? तो यह यूरोप महाद्वीप में स्थित है, बी ऑप्शन सही होगा यहाँ। नेक्स्ट है जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष में हुआ था? तो यह 1919 में हुआ था। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ था।
अगला क्वेश्चन है, अशोक के अभिलेख किस लिपि में लिखे गए थे? तो यह ब्राह्मी लिपि में लिखे गए थे, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में निम्न में से प्रथम सहायक संधि पर हस्ताक्षर करने वाला कौन था? तो वह था हैदराबाद का निजाम, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, पंडिता रमाबाई की महान विदुषी थी। पंडिता रमाबाई जो है यह संस्कृत की महान विदुषी थी, यह महान विद्वान थी संस्कृत की, तो डी विकल्प सही हो जाएगा। तो ये हो गया आपका पचास प्रश्न samany adhyan के। अब जो है पार्ट टू, जिसमें hindi से कुल पचास प्रश्न पूछे गए थे, तो उनको भी देखते हैं। तो सबसे पहला जो प्रश्न है इक्यावन, जो जाकर पुनः आ गया हो वाक्यांश के लिए सही शब्द क्या हो जाएगा? तो वह होगा प्रत्यागत, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मोक्ष की इच्छा रखने वाला वाक्यांश के लिए सही शब्द क्या होगा? तो मुमुक्षु कहलाता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मित्र का अर्थ नहीं है? तो यहाँ जो है आपसे पूछा गया अनेकार्थी शब्द, तो मित्र का अर्थ सखा भी होता है, सूर्य और दोस्त, बादल नहीं होगा, बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला जो क्वेश्चन है आपका, इनमें कुशल शब्द का समानार्थी कौन सा नहीं है? तो वह चतुर हो जाएगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। निपुण, प्रवीण और चालाक, ये सभी जो है कुशल के समानार्थी शब्द हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि जिसका जिसको प्राप्त करना बहुत कठिन हो वाक्यांश के लिए सही शब्द क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा दुर्लभ, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट है आपका कि बहुत कम बरसात होने के लिए कौन सा एक शब्द प्रयोग किया जाता है? तो बहुत कम हो जाएगा आपका अल्पवृष्टि, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अनावृष्टि जहाँ जो है बिल्कुल भी बारिश ना हो वह अनावृष्टि होता है। अगला प्रश्न है आपका, रास्ते में खाने वाली भोज्य सामग्री को क्या कहते हैं? तो पाथेय कहलाता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, इस संसार से संबद्ध वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? तो वह होता है लौकिक, यानी कि सांसारिक हो जाएगा, यहाँ सांसारिक दिया गया है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, गंगा का उद्गम स्थान वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द, तो वह है गंगोत्री, डी विकल्प सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जो बात लोगों से सुनी गई हो वाक्यांश के लिए सही शब्द क्या हो जाएगा? तो वह जनश्रुति होगा, सी ऑप्शन सही होगा यहाँ। अगला प्रश्न है सिक्सटी वन, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? तो यहाँ घोटक, घोड़ा का तत्सम होता है यह घोटक, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है हिरन का तत्सम रूप बताना, हिरन का तत्सम होता है हरिण, बी ऑप्शन सही होगा यहाँ।
अगला क्वेश्चन है, इनमें तद्भव शब्द कौन सा है? तो तद्भव शब्द खीर हो जाएगा, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। खीर का तत्सम होता है क्षीर, खीर का तत्सम क्षीर होता है, तो खीर शब्द क्या है? तद्भव शब्द है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्षार का सही तद्भव रूप क्या होगा? तो क्षार का तद्भव हो जाएगा खार, सी ऑप्शन सही होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? तो यह हो जाएगा आम्र। आम्र किसका तत्सम है? तो आम का तत्सम है। आम क्या है? तद्भव शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो यहाँ हो जाएगा ईंट। ईंट तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है इष्टिका। ईंट का तत्सम क्या हो जाएगा? इष्टिका होता है, तो ए ऑप्शन से हो जाएगा छाछठ का। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो यह हो जाएगा जमुना। जमुना क्या है? ये तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है यमुना। बाकी जंघा शब्द तत्सम है, इसका तद्भव होता है जांग। जाड़ा का जो है तत्सम होता है जाड्य। जजमान का जो है तत्सम होता है यजमान। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? तो यहाँ जो हो जाएगा पुस्तक। पुस्तक क्या है? तत्सम शब्द है, इसका तद्भव होता है पोथी। अगला क्वेश्चन है, किताब किस भाषा का शब्द है? तो किताब ये अरबी भाषा का शब्द है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? तो यह हो जाएगा आमलक। आमलक आंवला का तत्सम होता है, आंवला का तत्सम होता है आमलक, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट है सेवेंटी वन, मुकुल, कोरक, गुंचा आदि शब्द निम्न में से किसके पर्यायवाची हैं? तो यह कली के पर्यायवाची होते हैं। कली यानी कलिका, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बिजली का पर्यायवाची नहीं है? तो बिजली का पर्यायवाची आपका नहीं है पूछा गया, छपा हो जाएगा यहाँ दामिनी, चपला, तड़ित, ये सभी बिजली के पर्यायवाची होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में चंद्रमा का पर्यायवाची कौन सा है? तो चंद्रमा का पर्यायवाची मृगांक हो जाएगा यहाँ, सी ऑप्शन सही होगा। अगला है सेवेंटी फोर, निम्नलिखित में से नौकर शब्द का पर्यायवाची है? तो भृत्य हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, भृत्य या नौकर का पर्यायवाची शब्द होता है। अगला है सेवेंटी फाइव, निम्नलिखित में से किरण शब्द का पर्यायवाची पूछा गया है, तो किरण का पर्यायवाची हो जाएगा मरीच, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। मनोज ही है कामदेव का पर्यायवाची होता है। मृगांक चंद्रमा का पर्यायवाची होती है, चंद्रमा का पर्यायवाची होता है मृगांक शब्द। और अनल जो है ये आग का पर्यायवाची होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से माँ का पर्यायवाची शब्द कौन सा हो जाएगा? तो वह है प्रसू, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से आँख का पर्यायवाची है, तो आँख का पर्यायवाची हो जाएगा अम्बक, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अग्नि का पर्यायवाची है? तो अग्नि का पर्यायवाची पावक हो जाएगा, सी ऑप्शन से हो जाएगा सेवेंटी एट का। अगला है सेवेंटी नाइन, निम्न निम्न में पंडित का पर्यायवाची शब्द कौन सा हो जाएगा? तो पंडित का पर्यायवाची हो जाएगा विद्वान, बी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। अगला है, कोयल का सही पर्यायवाची क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा पी के, ए ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अब अगला है आपका एटी वन, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है ये बताना है। तो शुद्ध वाक्य यहाँ देख सकते हैं आप एटी वन में सी ऑप्शन सही हो जाएगा, यह किसके हस्ताक्षर हैं, यह आपका शुद्ध वाक्य है। अगला एटी टू, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य बताइए। तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं सी ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा, पूजनीय पिताजी को सादर चरण स्पर्श, ये आपका सही है। यहाँ उज्जवल जो है आपका गलत लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है? तो अशुद्ध वाक्य जो है आप देख सकते हैं यहाँ डी विकल्प से हो जाएगा, मीरा एक प्रसिद्ध कवयित्री थी, तो ये जो है आपका अशुद्ध वाक्य है। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में शुद्ध वाक्य है? तो शुद्ध वाक्य यहाँ हो जाएगा बी ऑप्शन, आज मैं प्रातःकाल वहाँ गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में शुद्ध वाक्य है? तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं बी ऑप्शन से हो जाएगा, आप कहाँ पर रह रहे हैं, ये शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य छांटिए। तो यह है आपका ए ऑप्शन से हो जाएगा, तमाम देश में यह बात फैल गई, ये शुद्ध वाक्य है। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो यहाँ आपका सी विकल्प से हो जाएगा, आपसे सानुरोध प्रार्थना है कि हमारे घर अवश्य पधारें। नेक्स्ट है आपका, निम्न में से कौन सा वाक्य काल संबंधी शुद्ध वाक्य है? तो यह हो जाएगा आपका ये ऑप्शन से हो जाएगा, आज हम चाय नहीं पिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में कारक संबंधी अशुद्धि है? तो यहाँ जो है सी ऑप्शन से हो जाएगा, यह समाचार दूरदर्शन में प्रसारित हुआ था। तो काल कारक संबंधी जो है यहाँ में नहीं होना चाहिए, यहाँ पर होगा, यह समाचार दूरदर्शन पर प्रसारित हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो यहाँ डी ऑप्शन जो है, राम ने सांप देखा और भाग गया, ये अशुद्ध वाक्य है। अगला है आपका, आज़ादी सही, आज़ादी शब्द का सही विलोम क्या होगा? तो आज़ादी का विलोम हो जाएगा गुलामी, ए ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सही विलोम शब्द नहीं है? तो यहाँ जो है ए ऑप्शन में सही स्वजन का दिया गया है दुर्जन, तो ये सही हो जाएगा आपका 92 का ए ऑप्शन।
अगला क्वेश्चन है आपका, नैसर्गिक का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो नैसर्गिक का विलोम हो जाएगा कृत्रिम, डी विकल्प सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका अल्पज्ञ का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो अल्पज्ञ का हो जाएगा सर्वज्ञ या बहुज्ञ, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। नेक्स्ट है 95, निम्नलिखित में से सत्कार का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो वह हो जाएगा तिरस्कार, तो तिरस्कार नहीं है दुत्कार हो जाएगा, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मृत्यु का विपरीतार्थक शब्द क्या हो जाएगा? तो मृत्यु का हो जाएगा अमर, सी ऑप्शन सही है। और अगला आपका निम्नलिखित में से दुर्लभ का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो दुर्लभ का विलोम हो जाएगा सुलभ, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला है तिरसा शब्द का सही विलोम हो, क्या होगा? तो तिरसा का विलोम हो जाएगा तृप्ति, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। और अगला है 99, नैसर्गिक एवं जंगम शब्दों के उचित विलोम क्या होगा? नैसर्गिक का विलोम होता है कृत्रिम और जंगम का विलोम हो जाएगा अस्थावर, तो बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और अंतिम प्रश्न है आपका, तिमिर शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? तो तिमिर शब्द का विलोम होता है प्रकाश, यानी कि तिमिर ये अंधकार का जो है समानार्थी शब्द है, तो यहाँ प्रकाश हो जाएगा, तिमिर का विलोम ए ऑप्शन से हो जाएगा। तो ये हो गया आपके जो है कुल 100 प्रश्न जो है पूछे गए थे उत्तरप्रदेश विधानपरिषद सचिवालय RO/ARO में। तो यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।